Hi friends, welcome back to my channel. Friends, Eid का त्यौहार काफ़ी नज़दीक है तो आज मैं स्पेशल रेसिपी लेकर आई हूँ sheer khurma यानी कि सेवैया की खीर। वैसे तो आप इसे ईद के अलावा भी किसी दिन बना सकते हैं, गेस्ट के आने पे भी आप इसे सर्व कर सकते हैं, उन्हें काफ़ी पसंद आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी करे sheer khurma को बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो टेबलस्पून पिस्ता लिए हैं और इसे मैं गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो कर रख रही हूँ। यहाँ पर मैंने दस बादाम लिए हैं, उसे भी मैं गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो कर रखूँगी। तो इससे हम जो बादाम और पिस्ता की जो हीट है उसको हम रिड्यूस कर रहे हैं भिगो कर। छिलके को हम उतार लेंगे। आधे घंटे या एक घंटे बाद आप देखोगे छिलके ईज़िली रिमूव हो जा रहे हैं। तो इन पिस्ता और बादाम को हम अच्छे से कट कर लेंगे स्लाइसेस में। Dry Fruits में मैंने यहाँ पे लिए हुए दो टेबलस्पून किशमिश, दो टेबलस्पून के करीब कटी हुई खजूर है, दो टेबलस्पून पिस्ता है, दो टेबलस्पून बादाम है कटे हुए और काजू है दो हिस्सों में कटे हुए। साथ ही में मैंने दो हरी इलायची को कूट लिया था, उसे भी मैंने साइड रखा है। अब हम एक पैन में घी लेंगे एक बड़ा चम्मच और घी को हम बस मेल्ट होने देंगे। इसे गर्म नहीं करना, बस मेल्ट होने देना है। मेल्ट हो जाए तब हम इसमें हमारे Dry Fruits डालेंगे और Dry Fruits को हम बिल्कुल लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भून लेंगे। तो बस हमें हल्का सा इसको रोस्ट करना है। दो मिनट में आप देखोगे थोड़ा सा कलर चेंज हो रहा है Dry Fruits का। उसी वक्त हम सारे Dry Fruits को निकाल लेंगे। तो ये हमारे Dry Fruits रेडी है, इसे हम साइड में रखेंगे। वापस से उसी पैन में मैंने वन टेबलस्पून घी और ऐड किया है और इस बार हमें घी को गर्म करना है। जब घी गर्म हो जाए तब मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ सौ ग्राम सेवैया। ये बिल्कुल पतली वाली सेवैया, आप मोटी वाली भी यूज़ कर सकते हैं। और लो फ्लेम पे हम इसे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। सेवैया को हमें तब तक भुनना है जब तक कि इसका कलर जो है बिल्कुल थोड़ा सा बदल ना जाए, गोल्डन ना हो जाए। तो इसे लगातार चलाते रहे। पतली सेवैया काफ़ी जल्दी सिक जाती है, इसलिए इसे थोड़ा ध्यान रखें, चलाते रहे, फ्लेम बिल्कुल लो रखें। तो सात से आठ मिनट बाद इसका कलर चेंज हो चुका है, काफ़ी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है सेवैया। तो अब हम फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे साइड में रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पर मैंने एक लीटर फुल क्रीम milk लिया है और दूध को हम हाई फ्लेम पे कुक करेंगे एक उबाला आने तक। बीच बीच में इसे चलाते रहे ताकि जो मलाई की लेयर है वो फॉर्म ना होने पाए। तो फ्रेंड्स, दूध में एक उबाल आ चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा चला देंगे और इस वक्त फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर दें और लो फ्लेम पे हम इसे 10 मिनट के लिए कुक करेंगे। 10 मिनट में दूध काफ़ी रिड्यूस हो जाएगा, तो हमें वो हल्का हल्का चलाते हुए इसे कुक करना है और साइड्स में जो मलाई जम रही है आप उसे भी स्क्रेप करते जाएं।
तो दोस्तों, ये मलाई भी मैं स्क्रेप कर रही हूँ। ऐसे करने से दूध जो है हमारी बहुत अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है। दस मिनट के बाद हम इसमें हमारी भुनी हुई सेवैयाँ डाल देंगे और जो सेवई में हमने घी यूज़ किया था वो भी आप इसमें डाल दें। सेवैयाँ डालने के बाद भी आपको फ्लेम को लो रखना है। लो फ्लेम पे इसे हम आठ से दस मिनट के लिए कुक करेंगे। आठ से दस मिनट में हमारी सेवैयाँ बहुत अच्छे से कुक हो जाएंगी। अगर आप मोटी सेवैयाँ का यूज़ कर रहे हो तो आपका कुकिंग टाइम थोड़ा सा बढ़ जाएगा, पंद्रह से बीस मिनट आपको लगेंगे लो फ्लेम पे। तो इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। चीनी मैंने डाली है आठ टेबलस्पून और साथ ही में मैं Condensed Milk डाल रही हूँ दो टेबलस्पून। Condensed Milk भी मीठी होती है तो थोड़ा सा आप शक्कर को कम डालें। तो अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और Condensed Milk भी दूध के साथ अच्छे से घुल जाए। तो दोस्तों, टोटल दस मिनट कुक हो चुका है और ये काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब मैं इसमें कुटी हुई इलायची डाल दे रही हूँ और इसे हम एक मिक्स दे देंगे। अब हम हमारे घी में भुने हुए Dry Fruits को भी डाल देंगे। थोड़े से मैंने बचा लिए गार्निशिंग के लिए। Dry Fruits डालने के बाद हमें इसे बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है। Dry Fruits डालने के बाद दो मिनट कुक करना एनफ है। तो बस Dry Fruits डालने के बाद मैंने मिला लिया है और थोड़ा सा मैं कुक कर रही हूँ। लास्ट में मैंने डाला है एक टीस्पून गुलाब जल। ये ऑप्शनल है, आप चाहो तो केवड़ा जल का भी यूज़ कर सकते हो, उससे भी फ्लेवर अच्छा आता है। तो दोस्तों, गुलाब जल डालने के बाद आप फ्लेम को ऑफ कर सकते हैं, बट मैं इसमें थोड़ा सा केसर ऐड कर दे रही हूँ ताकि वो हल्का सा माइल्ड सा कलर आ जाए। केसर डालने के बाद मैं मिक्स करके फ्लेम को ऑफ कर दे रही हूँ। ऑफ करने के बाद हम कम से कम इसे पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद आप देखोगे आपकी sheer khurma काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है। तो वैसे तो ये सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे हल्का गर्म या फिर थोड़ी देर फ्रिज में रख के भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा इसे ड्राई फ्रूट से गार्निश कर दे रही हूँ और थोड़े से केसर के धागे के साथ। तो ये हमारी sheer khurma बनकर रेडी है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.